केवल दो चम्मच इसे लें। घुटनों का दर्द, कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, गठिया नहीं होने देगा ये नुस्खा। बहुत ही सस्ता, बहुत ही आसान उपाय दोस्तों आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आज से ही लेना शुरू कर दें। यदि जोड़ों में दर्द नहीं है दोस्तों तो भी आप लेना शुरू कर दें ताकि भविष्य में जोड़ों का दर्द होने ही ना पाए। घर की ही चीज़ों से आज हम इस नुस्खे को बनाएँगे दोस्तों, जो कि पूरे समय हमारे किचन में होती है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ Shikha's Kitchen चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, वीडियो कैसा लगा। तो सबसे पहले इस नुस्खे को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है सौंठ। अदरक का सूखा हुआ जो रूप होता है उसे ही हम सौंठ कहते हैं। अदरक को सुखा लिया जाता है दोस्तों, और इस तरह से सौंठ जो होती है, अदरक हम दो तीन महीने से ज़्यादा नहीं रख सकते। सौंठ को आप एक साल तक के स्टोर करके रख सकते हैं। और आजकल तो बाज़ार में दोस्तों सौंठ का पाउडर भी मिलता है, जिसे हम बोलते हैं ड्राई जिंजर पाउडर, अदरक का पाउडर, सौंठ का पाउडर। तो आप इसे ले सकते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद है और ख़ासकर ठंड के मौसम में सौंठ बहुत ही फ़ायदेमंद है। जोड़ों के दर्द, गठिया जैसी बीमारी में बहुत ही राहत मिलती है यदि हम सौंठ वाला दूध पीते हैं तो। दोस्तों सौंठ में बहुत सारे गुण होते हैं दोस्तों। अदरक जो अदरक होता है वही सौंठ होता है दोस्तों, परंतु अदरक को सुखा दिया जाता है, उसका सूखा रूप रहता है सौंठ। अदरक हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, सौंठ हमारे हमको जोड़ों के दर्द से राहत दिलाता है, खासकर घुटनों का दर्द, कमर का दर्द हो या फिर हमारी गर्दन या एड़ी में दर्द हो, यदि आप सौंठ का सेवन करते हैं तो जोड़ों का दर्द बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। साथ ही यदि घुटनों में सूजन आ गई है दोस्तों या जोड़ों में सूजन आ गई है, उसमें भी सौंठ का दूध राहत दिलाता है। इसके साथ ही दोस्तों ठंड का मौसम है, इसलिए मैंने यहाँ लिया है खसखस, जिसे कि हम पॉपी सीड भी कहते हैं। तो जो खसखस होती है दोस्तों, ये आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप में मिल जाएगी, ड्राई फ्रूट की शॉप में भी मिल जाएगी। और ठंड के मौसम में खसखस वाले दूध का सेवन जरूर करना चाहिए। कैल्शियम, मैग्नीशियम, थायमीन भरपूर मात्रा में खसखस में होते हैं। जिन लोगों को नींद नहीं आती है उन्हें तो खसखस वाला दूध जरूर लेना चाहिए दोस्तों। केवल एक चम्मच खसखस एक गिलास दूध में डालकर लें। अनिद्रा की परेशानी, जिसे कि हम इंसोमेनिया कहते हैं, वह भी दूर होता है। साथ ही दोस्तों खसखस जो होती है हमारे शरीर को हाइड्रेट करती है और बहुत फ़ायदेमंद है, खासकर ठंड के मौसम में हमारे शरीर में गर्माहट भी देती है, स्ट्रेस दूर करती है और हम खसखस वाला दूध पीकर सुबह उठकर ताजगी और फुर्ती महसूस करते हैं। और खसखस में भरपूर मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। अगली चीज़ मैंने ली है दोस्तों काली मिर्ची। इतनी सारी काली मिर्ची नहीं लेना है, एक गिलास दूध में दो से तीन काली मिर्ची ही लेना है। सिर दर्द को दूर करती है, सर्दी, खांसी, जुकाम, आंखों की बीमारी के लिए काली मिर्च बहुत ही फायदेमंद है। दमा की बीमारी हो, खांसी के इलाज में तो दोस्तों काली मिर्च बहुत ही फायदेमंद है।
इसके साथ ही दोस्तों अर्थराइटिस, जोड़ों के दर्द में जो सूजन आ जाती है घुटनों में, उसके लिए काली मिर्ची और लौंग बहुत ही फायदेमंद है। काली मिर्ची खाने से दिमाग तेज होता है। इसके अलावा दोस्तों अब आपको इस दूध में लेना है लौंग, केवल दो से तीन लौंग लेना है दोस्तों। तो अदरक, सौंठ का पाउडर, काली मिर्ची और लौंग। लौंग हमारे इम्यूनिटी को बढ़ाती है, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। साथ ही साथ जो लौंग होती है शरीर में गर्मी भी देती है और डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करती है। शायद आपको पता नहीं होगा दोस्तों, लौंग खाने से शुगर भी कंट्रोल में रहती है। दूध को मीठा करने के लिए मैं यहाँ पर गुड़ लूँगी दोस्तों। शक्कर का हमें बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है, शक्कर से हमारे शरीर को कुछ भी नहीं मिलता है। और अब हम लेंगे दूध। वजन कम करना चाहते हैं तो हमेशा लो फैट मिल्क का इस्तेमाल करें, मलाई निकला हुआ दूध लें। आप चाहें तो गाय का दूध ले सकते हैं, परंतु सबको गाय का दूध कई बार नहीं मिल पाता है। मैंने भी यहाँ पर पैकेट वाला ही दूध लिया, आप देख सकते हैं बहुत मोटी मलाई है इसमें। तो मलाई को बिल्कुल किनारे हटा दें और सिर्फ आपको दूध लेना है, क्योंकि वजन कम करना है। बच्चों के लिए बना रहे हैं दोस्तों तो अब तो आप मलाईदार दूध, फुल फैट मिल्क दे सकते हैं। दूध अपने आप में एक संपूर्ण आहार है दोस्तों। दूध से हमारे शरीर में शक्ति आती है, विटामिन डी होता है, भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है। रोज़ दूध पीने से हमारे को जोड़ों के दर्द से राहत मिलती। अगली चीज़ मैंने ली है जायफल। सौ बीमारियों का काल है ये फल दोस्तों, इसलिए इसका नाम है जायफल। सिर दर्द, चेहरे की झुर्रियों के लिए, सर्दी खांसी जैसी बीमारी को ठीक करता है जायफल। सौंदर्य में इसका भरपूर प्रयोग होता है। इसके साथ ही कई बीमारियां दूर होती हैं। पेट दर्द, बच्चों को थोड़ा सा आप जायफल दे दें, पेट दर्द ठीक हो जाता है। सौंठ के साथ जब हम जायफल को मिक्स करते हैं तो इसमें चार गुना शक्ति बढ़ जाती है। और जायफल वाला दूध पीने से हमें नींद भी अच्छी गहरी आती, हमारा स्ट्रेस कम होता है। और जो जायफल होता है दोस्तों, खासकर जोड़ों के दर्द के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और ठंड के मौसम में तो जायफल का सेवन जरूर करना चाहिए, बहुत कम करना है, वन फोर्थ टी स्पून करना है। तो जायफल को कद्दूकस कर सकते हैं मेरे जैसा ग्रेटर से, या इस तरह से आप इसे कूट सकते हैं। आप देखें मैंने थोड़ा सा जायफल का टुकड़ा लिया था, बहुत आसानी से ये कूट जाता है, बहुत आसानी से हम इसका पाउडर बना लेते हैं। और साथ ही गले दर्द में दोस्तों यदि जायफल के पानी का आप गरारा करेंगे ना तो गला जो बैठ जाता है वह बिल्कुल ही ठीक हो जाता है। इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। आयुर्वेद में जायफल का बहुत ज़्यादा महत्व है। तो बस एक गिलास दूध लिया है, दूध बढ़िया अच्छा उबल रहा है, आप देख सकते हैं। कोई भी चीज़ दूध में डालें, थोड़ा सा दूध उबलने लगे, गर्म हो जाए तब डालें। ठंडे दूध में कई बार हम कई चीज़ें डाल देते हैं, गुड़ डाल देते हैं, जायफल को, तो दूध के फटने का डर रहता है, इसलिए दूध गर्म होने के बाद ही डालें ताकि दूध ना फटने पाए। तो बढ़िया अच्छा, क्योंकि अभी आपको सभी चीज़ों को दूध में उबालना है। एक चम्मच मैंने इसमें खसखस डाल दी है और बढ़िया अच्छा खसखस को पका लेना है।
और खसखस दूध में पक जाती है ना तो पीने में बड़ा मज़ा आता है। दो काली मिर्ची ली है केवल दोस्तों मैंने, क्योंकि बच्चों के लिए बना रही इसलिए मैंने दो काली मिर्च किसी बड़े के लिए बना रहे हैं तो तीन काली मिर्च भी ले सकते हैं, तीन लौंग भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो काली मिर्ची, दो लौंग ली, ली है। बच्चों को भी आप इस दूध को ज़रूर दें, पूरे ठंड भर उन्हें सर्दी खांसी नहीं होने पाएगी और अपने आप में इम्यूनिटी बढ़ेगी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, जिससे वे जल्दी बीमार नहीं होंगे। और हम बड़े इसे ले सकते हैं ताकि हमें जोड़ों के दर्द, अर्थराइटिस या गठिया जैसी बीमारी से हमें छुटकारा मिले। ठंड के मौसम में जोड़ों का दर्द थोड़ा बढ़ ही जाता है दोस्तों, चाहे कितना भी हम ध्यान रखें। इस दूध को कोशिश करें गरम-गरम पिएं, आप दिन में कभी भी ले सकते हैं, परंतु रात को यदि दूध लेंगे दोस्तों तो और भी फायदा करेगा। तो सभी चीज़ें बढ़िया अच्छी उबल रही हैं। अब इसमें मेरे को डालना है दोस्तों सौंठ का पाउडर। तो सौंठ जो कि अपने आप में बहुत अच्छा रहता है, हमारे शरीर में गर्मी देता है और हड्डियों के दर्द को बिल्कुल ही खींच लेता है, दर्द निवारक होता है दोस्तों। इसीलिए तो जब हम अदरक वाली चाय पीते हैं तो हम कितने फ्रेश हो जाते हैं। वैसे ही जब सौंठ वाला आप दूध पियेंगे आपके शरीर में ताजगी और फुर्ती आएगी। बस अब हमें डालना है दोस्तों यहाँ पर दूध को मीठा करने गुड़ डाल रही हूँ, आप मिश्री डाल सकते हैं। ठंड का मौसम है दोस्तों तो गुड़ डालें। गुड़ में भरपूर मात्रा में आयरन होता है, हमारी हड्डियों को मजबूती देता है गुड़, इसलिए मैंने यहाँ पर गुड़ का प्रयोग किया। मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा गुड़ डालें, मीठा कम पसंद करते हैं या डायबिटिक पेशेंट हैं तो गुड़ या कुछ भी मीठा ना डालें। तो डायबिटिक पेशेंट भी इसे ले सकते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों। जोड़ों के दर्द से आपको राहत मिलेगी। रात के समय पियेंगे दोस्तों तो इसमें जो खसखस है ना दोस्तों, खसखस वाला दूध पीने से नींद अच्छी गहरी आती है। बार बार जो नींद खुलती है, नींद टूटती है, उससे आपको राहत मिलेगी। गर्मा गर्म दूध बनकर तैयार है जो कि आपको जोड़ों के दर्द से राहत दिलाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट जरूर करें वीडियो कैसा लगा। Thank.